हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत amazing होने वाली है। आज की वीडियो में आप काफ़ी कुछ सीखेंगे। ओके दोस्तों, तो आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है। In case if you like the video, अगर पसंद आती है तो ही लाइक कीजिए। <coughs> सॉरी दोस्तों, अगर पसंद आती है तो ही लाइक कीजिएगा और comment करके बताइएगा कि कैसी लगी ये वीडियो। और वीडियो अगर पसंद आती है तो अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा देना, क्योंकि दोस्तों एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। उसके बारे में सोचना, जानकारी जुटाना और वीडियो बनाना और भी बहुत सारे स्टेप्स होते हैं। ओके दोस्तों, तो दोस्तों इस वीडियो को हम यहीं शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं बता दूं दोस्तों, आप कैमरा यूज़ करते हैं अपने मोबाइल का कैमरा, लेकिन यूज़ करने के साथ साथ कुछ ऐसी सेटिंग्स होती हैं जो आपको पता नहीं होती हैं। ओके दोस्तों, तो आज मैं आपको कुछ ऐसी ही अटपटी और बहुत गजब की सेटिंग्स बताने वाला हूँ। तो हम दोस्तों सबसे पहले इसके लिए कैमरा खोलेंगे। दोस्तों कैमरा खोलने से पहले मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, क्या हो कि आप एक फ़ोटो देख रहे हैं अपना, आपके मोबाइल से खींचा हुआ, और आपको उसकी लोकेशन याद ना हो कि ये फ़ोटो कहाँ खींचा गया था, कैसे पता कर सकते हैं। तो मैं आपको बताता हूँ ये चीज़ आप कैसे पता कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना होगा, कैमरे पे जाना होगा। कैमरा जैसे ही आप खोलेंगे, आप देखिए दोस्तों बैक कैमरा खुल चुका है। अब यहाँ पे आपको सेटिंग देखनी होगी, आपको सर्च करना है सेटिंग, क्योंकि अलग-अलग मॉडल में अलग-अलग जगह सेटिंग होती है, अलग-अलग तरीके से सेटिंग होती है। मुझे ये सेटिंग मिल चुकी है। अब दोस्तों सबसे ऊपर ही एक ऑप्शन आता है जिसे बोलते हैं save location info. As its name indicate, save location info, यानी कि कोई भी आपका फ़ोटो खींचेगा उसकी लोकेशन ये सेव कर लेगा। चलिए दोस्तों इसका एक प्रूफ भी देख लेते हैं। अब दोस्तों देखिए, मेरी, मेरा ईयरफोन चार्जिंग पे है, मैं इसका एक फ़ोटो खींच लेता हूँ। ओके दोस्तों, चलिए दोस्तों मैंने ये फ़ोटो खींच लिया। अब देखते हैं क्या मैं इसकी लोकेशन पता कर सकता हूँ। तो चलिए एक काम करते हैं, यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना होगा, इस फोटो की डिटेल्स पे जाना होगा। डिटेल्स आपको पता है किस तरीके से देख सकते हैं। यहाँ पे डिटेल्स का ऑप्शन है, आ गए, यहाँ पे पूरी डिटेल्स हैं इसकी। देखिए दोस्तों, taken on fifteenth of October, जो कि आज है, मैंने रिकॉर्ड किया है। ओके दोस्तों, और लोकेशन पाथ देख सकते हैं एंड देन लोकेशन देख सकते हैं, जो कि मेरी लोकेशन है ये। ओके दोस्तों, इस लोकेशन को आप देख सकते हैं और पता कर सकते हैं इजीली कि ये लोकेशन पे मैंने फ़ोटो खींचा था। ओके दोस्तों, तो amazing है ये सेटिंग। अब चलते हैं अपनी एक और बेहतरीन सेटिंग की ओर। ओके दोस्तों, इसके लिए आपको सेटिंग पे ही जाना होगा। सेटिंग पे जाने के बाद दोस्तों एक ऑप्शन होता है जिसे बोलते हैं मिरर सेल्फी। मिरर सेल्फी कहने का मतलब है दोस्तों, जब भी आप अपना मिरर सेल्फी यानी कि फ्रंट कैमरा से फ़ोटो खींचते हैं तो आपने एक चीज़ ऑब्जर्व की होगी कि आपका जो फ़ोटो जो है वो थोड़ा फ्लिप आता है। कहने का मतलब है थोड़ा उल्टा आता है। ये चीज़ होती है एक सेटिंग की वजह से, यानी कि आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों, आपके फ़ोन की सेटिंग में मिरर सेल्फी करके कोई एक सेटिंग होगी, जैसे कि मेरे में यहाँ पे है मिरर फ्रंट कैमरा करके, इसे आप ऑन या ऑफ कर दीजिएगा। इनकेस ये ऑन है तो ये सही काम करेगी, इनकेस ये ऑफ है ये गलत काम करेगी। हो सकता है वाइस वर्सा आपके में थोड़ा उल्टा हो। ओके दोस्तों, तो ये चीज़ एडजस्ट करके देखिएगा, जो आपकी मिरर सेल्फी यानी कि फ्रंट कैमरा से फ़ोटो लेंगे वो फ्लिप हो जाएगा। ओके दोस्तों, वो हॉरिजॉन्टली फ्लिप हो जाएगा, यानी कि कहने का मतलब है अगर उल्टा आ रहा है तो सीधा आ जाएगा, सीधा आ रहा है तो उल्टा हो जाएगा। ओके दोस्तों, जो कि बहुत ही कूल होता है। इसके साथ साथ कुछ ऐसी सेटिंग्स होती हैं जैसा कि कैमरा साउंड। आप किसी का फ़ोटो खींचते हैं, ओके दोस्तों, आप किसी का स्ट्रिंग ऑपरेशन कर रहे हैं और आपको उसका चुपके से फ़ोटो खींचना है तो कैमरा का साउंड आता है, तो उस कैमरे के साउंड को आप यहाँ से बंद कर सकते हैं। ओके दोस्तों, जो कि काफ़ी कूल फीचर है। इसके अलावा दोस्तों एंड्रॉयड में आजकल बहुत सारी चीज़ें ऐसी पाई जाती हैं जो कि बहुत amazing होती हैं, जैसे कि डिवाइस Watermark. Watermark क्या होता है, आप जो भी फ़ोटो खींचते हैं उसके लिए आप Watermark क्रिएट कर सकते हैं, जो कि यहाँ पे इस तरीके से ऑन या ऑफ होता है, जो कि काफ़ी कूल लगता है। ओके दोस्तों, शो ग्रिड लाइंस, ये क्या होता है दोस्तों? दोस्तों आपने देखा होगा ग्रिड लाइंस एक दोस्तों एक तरीके से आपने वो गेम खेला होगा जिसे जीरो कट्टस बोलते हैं, यानी कि ज़ीरो क्रॉस बोलते हैं, उसकी तरह आपकी ग्रिड लाइन आपके कैमरा में शो होती है। ओके दोस्तों, हमारे यहाँ ज़ीरो कट्टस बोलते हैं उस गेम को, आप हो सकता है माइट भी किसी के यहाँ ज़ीरो क्रॉस बोलते हैं, किसी के यहाँ कुछ नॉट क्रॉस बोलते हैं, कुछ भी बोलते हो। ओके दोस्तों, तो इस तरीके से अगर आप कैमरा खोलेंगे ग्रिड लाइन्स को खोलने के बाद तो इस तरीके से देख सकते हैं ये फॉर्म आपकी आ जाती है। ओके दोस्तों, जो कि काफ़ी कूल लगती है। ओके दोस्तों, आप चाहें तो इस सेटिंग को ऑन कर सकते हैं, in case if you don't want this setting then you can make it as off. Okay दोस्तों, तो इसे आप ऑफ कर सकते हैं, इसे आप ऑन कर सकते हैं। ओके दोस्तों, फोकस एंड शूट, ये भी एक तरीके की फ़ोटो खींचने के लिए सेटिंग यूज़ होती है। फोकस एंड शूट यानी कि इन केस अगर आप किसी का फ़ोटो खींच रहे हैं और आप चाहते हैं एक जगह फोकस बना रहे हैं तो इस सेटिंग को आप ऑन कर लीजिएगा, तभी ये ऑन रहेगा, तभी आप फोकस उस पर्टिकुलर चीज़ पे कर पाएंगे। ओके दोस्तों, जो कि काफ़ी कूल फीचर है, जो कि जनरली लोगों का ऑन ही रहता है। ओके दोस्तों, दोस्तों इसके अलावा एक और सेटिंग है जो कि आपको हो सकता है माइट भी आपके फ़ोन में नाम ले, enhance low light photos automatically.
ओके दोस्तों, ये फ़ोटो को ऑटोमेटिकली एडजस्ट करेगा लो लाइट के बेसिस पे कि किस तरीके से फ़ोटो खींचना है, किस तरीके से उसका कलरिंग रहेगी, किस तरीके से वो एडजस्ट रहना चाहिए। ओके दोस्तों, तो इसे भी आप यूज़ कर सकते हैं, जो कि काफ़ी कूल है। ओके दोस्तों, तो ऐसे ही बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट सेटिंग आपको मिल जाएंगी in your phone camera. Okay दोस्तों, it's totally depend on the model of your phone. Okay दोस्तों, हो सकता है माइट भी आपका फ़ोन जो है वो डिफरेंट मॉडल का हो, तो अलग-अलग तरीके से बहुत सारी डिफरेंट सेटिंग आती रहती हैं। मेरे फ़ोन में जो थी वो मैंने बताई, हो सकता है माइट भी ये आपके फ़ोन में हो, हो सकता है ना हो, हो सकता है कुछ ज़्यादा फीचर्स हो, हो सकता है कुछ कम फीचर्स हो। तो काफ़ी कुछ मैंने आपको बताया है। In case if you like this video, अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना कतई ना भूलें। ओके दोस्तों, और बेल आइकन को भी दबा देना। तो दोस्तों मैं विशाल आप सबका शुक्रिया करता हूँ ये वीडियो को अंत तक देखने के लिए। वीडियो इन केस अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही amazing videos, tips, tricks, apps के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों।